C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा तीन की पाठ्यपुस्तक हमारे आसपास का तेईसवां पाठ, kapda Saja Kaise. साजिदा की आपा ने उसे एक बहुत सुंदर dupatta दिया। दुपट्टे के ऊपर सुंदर कढ़ाई थी और शीशे भी लगे हुए थे। रात को खाना खाने के बाद साजिदा dupatta अलग-अलग तरह से ओढ़कर खेलने लगी। खेलते खेलते थक गई तो वह dupatta ओढ़े ही सो गई। सपने में वह सोचने लगी, इतना सुंदर dupatta कैसे बना होगा? बताओ, साजिदा का dupatta कैसे बना होगा? तुम भी एक dupatta या कोई थोड़ा लंबा बिना सिला kapda लो, उसे अलग-अलग तरह से पहनकर देखो। कितनी तरह से पहन पाए? क्या किसी ने उसे लुंगी बनाकर या साफा बनाकर पहना? दुपट्टे को और कैसे कैसे पहना? अपने घर में कोई छह कपड़े देखो। तुमने कपड़ों में क्या-क्या अंतर पाया? जैसे छूने में, रंग में, डिज़ाइन में। किसी मोटे कपड़े या बोरी को ध्यान से देखो। क्या तुम्हें खड़े और लेटे धागे दिखाई दिए? किसी भी कपड़े को नज़दीक से देखोगे तो तुम्हें ऐसी ही बनावट दिखाई देगी। तुम भी इसी तरह कागज़ की पट्टियों को बुनकर देखो। कागज़ से bunai. दो अलग-अलग रंग के कागज़ लो। एक कागज़ पर खड़ी लकीरें खींचो और दूसरे पर लेटी। दोनों कागज़ों पर खींची गई लकीरों को काटो। ध्यान रहे पट्टियाँ अलग-अलग ना हो जाएं। दोनों कागज़ों को एक दूसरे के ऊपर रखकर उनके दो किनारे आपस में जोड़ दो। अब कटी हुई पट्टियों को एक दूसरे के साथ बुनकर मैट बनाओ। इसके किनारे पर एक कागज़ का बॉर्डर या टेप चिपका दो, जिससे वे खुले नहीं। कपड़े पर छपाई। तुमने पौधों की परी पाठ में कपड़ों पर बने फूल पत्तियों के डिज़ाइन देखे। कटी हुई सब्जियों की मदद से तुम भी कुछ डिज़ाइन बनाओ। गोभी के फूल या भिंडी को बीच से काटो। उन पर गीले रंग लगाकर कागज़ या कपड़े पर ठप्पे लगाकर अपनी पसंद के डिज़ाइन बनाओ। Kapda Saja Kaise. अभी आप सुन रहे थे कक्षा तीन की पाठ्यपुस्तक हमारे आसपास का ये पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T, New Delhi, Bharat.